बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? देखिए आज हम क्या बना रहे हैं। आज हम बना रहे हैं semolina dry fruit pocket. ये खाने में बहुत टेस्टी होती है और बहुत झटपट से बनने वाली रेसिपी है। ये हमने एक वन बॉल मैदा ली है। ये आप अपने हिसाब से भी ले सकते हैं। मैंने वन बॉल लिया, आप टू बॉल या इससे कम भी ले सकते हैं। मैंने इसको एक ट्रे में छान कर और निकाल लिया है। इसमें हम थोड़ा सा सॉल्ट डालेंगे, खाली इसका बैलेंस करने के लिए, ज़्यादा नहीं डालना है। ऑयल डालना है हमें, टू स्पून हमने ऑयल डाला है इसमें, और हम अच्छे से इसको मिक्स कर लेते हैं। ऑयल मिक्स करने के बाद हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी करके डाल के इसको सॉफ्ट डो बना लेते हैं। ये देखिए, पानी बहुत ज़्यादा नहीं लेना है, थोड़ा थोड़ा सा पानी करके इसको हम डो बना लेते हैं। ये देखिए, हम इसका डो बना लेते हैं। ये हमारा ऐसे बहुत कम पानी लगता है इसमें, बहुत कम पानी से मैंने इसको डो बना लिया और हम इसको रेस्ट के लिए रख देंगे। सॉफ्ट डो बनाना है हमें, इसे बहुत हार्ड नहीं करना है। ये देखिए, ये इतना सॉफ्ट होना चाहिए। ये हमारी सेमोलिना सूजी रवा वन कटोरी, ये हमारी शुगर है, ये हमारी किशमिश है, ये हमारा ग्रेटेड कोकोनट है। इसमें आप अपने हिसाब से कुछ भी डाल सकते हैं, आपको जो भी पसंद हो। काजू, बादाम, ये मगज़ हैं, और जो आपको पसंद हो ड्राई फ्रूट में वो डाल सकते हैं। ये चिरौंजी हो या जो आपके पास अवेलेबल हो वो डाल सकते हैं। ऐसा कोई इसमें वो नहीं है कि हम जो मैं आपको बता रही हूँ सिर्फ वही डालना है। और ये हमारे तिल हैं, सेसमी सीड जिसे बोलते हैं, ये भी हमारे अंदर ही इसकी फीलिंग्स में जाएंगे।
अब हम एक पैन में रवा सूजी जिसे बोलते हैं ये डालकर इसको अच्छे से ड्राई रोस्ट करेंगे। इसमें घी या ऑयल कुछ नहीं जाएगा, सिर्फ हमें इसको पैन में हल्के हाथ से ड्राई रोस्ट करना है। ये थोड़ा गुलाबी होने तक हमें इसको भूनना है। ये देखिए, ये हमारी हो चुकी है, हाफ डन हो चुकी है। इसको ज़्यादा हमें गोल्डन नहीं करना है, वरना इसमें स्मेल आने लगती है जलने की, और हमारी फ्लेम एकदम स्लो ही रहेगी। उसके बाद हम अपना जितना भी हमारे पास जो भी ड्राई फ्रूट होगा वो सब हम इसमें डालकर अच्छे से दो मिनट के लिए रोस्ट कर लेंगे। पहले हमने कोकोनट डाला, बाकी सब उसके बाद में हम डालेंगे। कोकोनट से इसका टेस्ट बहुत अच्छा आ जाता है और कोकोनट में से भी थोड़ा ऑयल निकलता है। जब हम लोग उसको रोस्ट करते हैं तो बहुत अच्छी इसकी खुशबू आती है कोकोनट को। ये देखिए, इसको हम दो मिनट के लिए और अच्छे से, ये जो सेसमी सीड तिल जिसे बोलते हैं वो बिल्कुल लास्ट में डालें, क्योंकि ये एकदम चटक कर उड़ने लगते हैं, इसलिए इसको एकदम लास्ट में डालेंगे। ये खाने में बहुत अच्छे लगते हैं। हमारी फ्लेम एकदम स्लो ही रहेगी और इसे हम बहुत आहिस्ता आहिस्ता भून लेते हैं। अभी हमारा रोस्ट हो चुका है। ये इलायची पाउडर हमने गैस ऑफ करने के बाद डाला है इसमें, क्योंकि उसकी सारी खुशबू निकल जाती है अगर हम गरम पर डालते हैं तो। जब हमने अपनी गैस ऑफ कर दी उसके बाद हमने उसमें इलायची पाउडर डाला। जब ये हमारी रवा सूजी बिल्कुल ठंडी हो जाएगी तब हम उसमें शुगर मिला लेंगे। शुगर आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं, चाहे इसको तेज़ मीठा कर लें या फिर अगर मैंने वन कटोरी रवा ली थी तो उतनी ही हम शुगर लेंगे। ये शुगर पाउडर है जिसे बूरा भी बोलते हैं, वो हम मिला लेंगे अच्छे से, अच्छे से मिक्स कर लेंगे हम इसको।
अब ये हमारा डो पूरा रेडी है इसके पॉकेट बनाने के लिए। ये देखिए कितना अच्छा इसको रेस्ट पे रखने से हो गया है। हम अपने बेलन पटे के ऊपर थोड़ा सा मैदा डस्ट कर लेंगे ताकि ये इस पर चिपके नहीं। ऑयल नहीं लगाना है, हमें इस पर मैदा डस्ट करना है। ये करने के बाद हम इसकी एक छोटी सी पूरी जैसे बना लेते हैं। ये देखिए, ना ही हमें इसे बहुत ज़्यादा मोटी रखना है और ना ही एकदम हमें इसे बारीक रखना है। इसे हम एकदम मीडियम साइज़ में रखेंगे और हम इसके चारों साइड से इस टाइप से कट करके निकाल देते हैं। ये देखिए, ये ऐसे हमें एक पीस निकल कर आएगा। ये जो हमारी फीलिंग हमने बना कर रखी थी, वन स्पून हमने स्पून से लेकर इसको जितनी भी आपको लगती है उतना हम इसमें रखकर और इसके चारों साइड से पानी लगा लेंगे। आप चाहें पानी लगा लें या फिर आप मैदा को पानी में घोल कर एक पेस्ट जैसा बना लें, उसको लगाकर भी इसको कवर बंद कर सकते हैं इसके रैपर को। ये देखिए, इस टाइप से बहुत हल्के हाथ से और बहुत ध्यान से हमें ये करना पड़ता है। और ये हमने फोक से इसको इस टाइप से पैक कर दिया। ये देखिए, ऐसे ही हम अपना और भी बना लेते हैं इसी टाइप से।
ये देखिए हमारे ये सब ऐसे बनकर रेडी हो जाएँगे। ये हमने अपने सब रेडी कर लिए। अब हम रेडी करने के बाद इसको एक प्लेट में रख लेते हैं और अब हम इसको फ्राई करेंगे। ये देखिए, देखने में कितने अच्छे लग रहे हैं ना। ये खाने में भी बहुत टेस्टी होते हैं और ज़्यादा शुगर भी नहीं होती है तो बहुत अच्छे लगते हैं। ये बच्चे भी खा सकते हैं। अब हमने अपने एक पैन में ऑयल गरम करने रख दिया था। ऑयल हमारा बहुत तेज़ नहीं होगा, मीडियम रहना चाहिए। ये देखिए, अब हम अपना एक एक करके इसमें डाल देते हैं। सारे पॉकेट हम इसमें डाल देंगे जितने हमने बनाए हैं, और इसको हम स्लो फ्लेम पे फ्राई करेंगे। इसको फ्राई करने में थोड़ा टाइम लग जाता है क्योंकि स्लो फ्लेम होती है, पर होते बहुत टेस्टी हैं। शाम को स्नैक्स के तौर पे हम इसको चाय के साथ भी ले सकते हैं। ये मीठा ज़्यादा नहीं होता है, बहुत हल्का इसमें मिठास होती है तो और भी अच्छे लगते हैं ये खाने में। जो लोग मीठा पसंद नहीं करते हैं उन लोगों के लिए ये बहुत अच्छी dish है। एकदम हल्का फुल्का मीठा रहता है, ड्राई फ्रूट्स भी होते हैं इसके अंदर और बच्चे भी खा सकते हैं, ऐसे होते हैं। और जिस बहुत खस्ता बनते हैं, एकदम कुरकुरे और बहुत क्रिस्पी होते हैं ये। ये देखिए, ये हमारे फ्राई हो गए थे। फ्राई होने के बाद बहुत अच्छे लग रहे थे ये। ये देखिए कितने अच्छे लग रहे हैं।
मैंने एक इसीलिए आप लोगों को तोड़कर दिखाया। इतने कुरकुरे और इतने क्रिस्पी बने थे और पूरा अंदर तक ये फ्राई हो गए थे और बहुत tasty थे। मैं आप लोगों को खिला तो नहीं सकती, सिर्फ दिखा ही सकती हूँ। आप लोग इसे ज़रूर बनाएं और खाएं। कैसे लगे आप लोगों को semolina dry fruit pockets? अगर पसंद आए हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करना ना भूलें। अब भी मेरे पास मैसेज आ रहे थे कि उसकी वीडियो की नोटिफिकेशन नहीं पहुंच पा रही है, तो प्लीज़ आप लोग सब्सक्राइब करें। जब सब्सक्राइब करेंगे तभी तो आप लोगों को उसकी नोटिफिकेशन मिलेगी। कैसे लग रहे हैं हमारे semolina dry fruit pockets? फिर मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट व्लॉग में। अल्लाह हाफिज़।